नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में subject code B H I C one one four के चैप्टर नंबर फोर की चर्चा करेंगे। चैप्टर का नाम होगा जर्मनी में राष्ट्रीय समाजवाद। इस चैप्टर को पढ़ने के बाद जो आपको पता चलेगा वो यह पता चलेगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी की राजनीतिक व्यवस्था में क्या परिवर्तन आए और उन परिवर्तनों का प्रभाव किस प्रकार से राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्थाओं पर पड़ा, जिसके परिणाम स्वरूप हिटलर का उदय हुआ। और जब हिटलर का उदय हुआ जर्मनी में तो हिटलर की शासन व्यवस्था की क्या-क्या विशेषताएं थीं, उसने किस प्रकार से शिक्षा के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में, समाज के क्षेत्र में पूरी तरीके से बदलाव ला दिए, किस प्रकार से उसने लोगों के अंदर कट्टरता को भर दिया कि लोग यहूदियों के नरसंहार के लिए राजी हो गए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास इन सभी प्रश्नों के लिए। तो चैप्टर में सबसे पहले चैप्टर की एक पृष्ठभूमि दी गई है, जिसमें थोड़ा सा हमें हिटलर के कारनामों के बारे में बताया जाएगा। तो आप सभी को पता होगा, जैसे ही आपके सामने जर्मनी आता है, जर्मनी का नाम आता है, तो आपके सामने एक तस्वीर आती है और वो तस्वीर होती है एडोल्फ हिटलर की। और एडोल्फ हिटलर की बात करें तो हम एक ऐसे शासन की याद करते हैं जो दुनिया का अब तक सबसे तानाशाह शासन था। बड़े पैमाने पर आपराधिक गतिविधियां हुई, बड़े पैमाने पर लोगों की हत्याएं हुई, बड़े पैमाने पर जेनोसाइड, नरसंहार हुआ। इतिहास की सबसे आपराधिक और विनाशकारी जो शासन व्यवस्था मानी जाती है वो हिटलर की ही शासन व्यवस्था मानी जाती है, ऐसा इतिहास का कहना है। लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर इतिहास के पन्नों में आप जाओगे तो हिटलर से भी ज़्यादा ज़्यादा तानाशाह प्रवृत्तियां दिखेंगी। बस किताब में उन्हें ना अच्छे से पेश नहीं किया गया, क्योंकि किताब ही चाहे तो किसी को अच्छा बना दे और किताब ही चाहे तो किसी को बुरा बना दें। तो हिस्ट्री पढ़ते हुए हमें ना अपने दो राय रखनी पड़ती है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। हिटलर के बारे में जितनी निगेटिविटी दिखाई गई है, शायद इतनी निगेटिविटी ज़रूरी नहीं है, ये ऐसा मेरा मानना है। आपका मानना शायद कुछ और हो सकता है, मैं नहीं चाहूँगा कि आप मेरे विचार को समर्थन करें। लेकिन आप इतिहास के पन्ने में देखिए तो इससे भी ज़्यादा तानाशाह प्रवृत्तियाँ दिखाई देंगी, बस फ़र्क इतना सा है कि वो किताबों में दर्ज नहीं है, और अगर हैं भी तो उन्हें बहुत ही सिंपल वे में दिखाया गया है। तो हिटलर की अगर बात की जाए तो ये माना जाता है कि दूसरा विश्व युद्ध उसी की वजह से हुआ है। दूसरा विश्व युद्ध को भड़काने में उसी ने मदद करी थी, बड़े पैमाने पर सामूहिक हत्या करी थी, औद्योगिक तकनीक का इस्तेमाल किया था। युद्ध के दौरान 55 मिलियन लोग मारे गए। हिटलर ने 4 से लेकर 6 मिलियन यूरोपीय यहूदियों और जिप्सियों का नरसंहार किया। ऐसा था हिटलर, ऐसा किताबें बताती हैं। लेकिन हमें यह नहीं मानना चाहिए, देखिए अगली लाइन यही कह रही है, हमें यह नहीं मानना चाहिए कि ये सारी चीज़ें अनूठी थी, पहली बार हुई थी, नई थी। जर्मनी में जो नाजीवाद थे कुछ नया था, ऐसा कुछ नहीं है। आप जर्मनी का अतीत देखिए, जर्मनी का इतिहास देखिए तो आपको बहुत सारे तानाशाह शासकों की एक सीरीज सी दिखाई देगी, एक बड़ी सी श्रृंखला दिखाई देगी, और जिनमें से एक बहुत बड़ा नाम आएगा केसर विलियम द्वितीय। अगर आप केसर विलियम द्वितीय को पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कहीं ना कहीं केसर विलियम द्वितीय की ही then था। ये एक बड़ा पक्का जर्मन साम्राज्यवादी था। जर्मनी की राजनीति में महत्वपूर्ण परिवर्तन केसर विलियम द्वितीय ने ही किया था। उसने बिस्मार्क की शासन व्यवस्था को बर्खास्त किया और आर्थिक विकास को तेज किया।
जब वो जर्मनी में परिवर्तन ला रहा है तो जर्मनी में बहुत सारी समस्याएँ भी आ रही हैं, जैसे कि केंद्र सरकार की राज्यों पर हमेशा वित्तीय निर्भरता होती है, क्योंकि वित्त व्यवस्था, बजट व्यवस्था के लिए हमेशा केंद्र सरकारें राज्यों पर डिपेंड रहती हैं। रूढ़िवादी पेशा की वहाँ व्यवस्था थी और लोगों को वोट डालने के अधिकार थे। ऐसी बहुत सारी समस्याएँ थी जो केसर विलियम द्वितीय के सामने आई और केसर विलियम द्वितीय ने बहुत सारे सुधारों करने की कोशिश भी करी। उसने सबसे ज़्यादा सैनिक सुधार किए। उसका ये मानना था, जिस देश की शासन व्यवस्था में सैनिक व्यवस्था मजबूत नहीं है वो देश ज़्यादा दिनों तक नहीं चल सकता, इसलिए उसने बड़े पैमाने पर थल सेना और नौसेना का विकास किया। आगे की बात की जाए तो विचारधारा के क्षेत्र में नाजी युग जो था वो बहुत सारी परंपराओं को लेकर चल रहा था। अगर हम देखें कि हिटलर के शासन में नस्लवाद और साम्राज्यवाद अगर तेज़ी से आगे बढ़ रहा था तो इसमें हिटलर का कोई दोष नहीं। उससे पहले के जितने भी शासक थे उनमें से सेवेंटी परसेंट शासक कुछ इसी प्रकार के थे। तो ऐसे में अगर हिटलर भी उनमें से एक था तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। 1880 के बाद जर्मनी भाषी क्षेत्र में यहूदी विरोधी राजनीति का उदय हुआ और रूस में भी कुछ इसी प्रकार की प्रवृत्ति हुई। परिणामतः जो जर्मन की राजनीति याद की जाती है वो यहूदियों के विरोध में याद की जाती है कि यहूदियों का यहाँ बड़े पैमाने पर नरसंहार हुआ था। तो ये इस चैप्टर की पृष्ठभूमि है जिसमें केसर विलियम द्वितीय और हिटलर का थोड़ा सा चरित्र दिखाया गया है। वास्तव में जो चैप्टर की शुरुआत होती है वो यहाँ से होती है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद जर्मनी की राजनीति कैसी थी। तो अगर आपने पहले चैप्टर का ऑडियो lecture सुना है तो आपको जरूर पता होगा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी में एक नई राजनीतिक व्यवस्था आई और ये नई राजनीतिक व्यवस्था वाइमर गणराज्य के नाम से जानी जाती है। तो अगर आपने फर्स्ट चैप्टर का lecture नहीं सुना है तो सबसे पहले उस lecture को जरूर सुन लो ताकि चैप्टर समझने में आपके लिए आसानी हो। इसके अलावा यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल से जरूर जुड़ो और कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया ज़रूर दो ताकि हमें पता चल पाए चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। तो चलो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी में जो राजनीतिक व्यवस्था आई उस राजनीतिक व्यवस्था को हम वाइमर गणराज्य के नाम से जानते हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि वो वाइमर जो जगह है जर्मनी की, वहीं पर वो कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया गया, वहीं पर वो नियम कानून तैयार किए गए, इसलिए उसे वाइमर रिपब्लिकन कहा जाता है। तो वाइमर गणराज्य का जन्म हुआ, लेकिन इस गणराज्य की बहुत सारी समस्याएं थीं। शुरुआत में तो ये शुरुआत में अच्छी शासन व्यवस्था करेगा, पर आगे चलकर ये प्रशासनिक रूप से असफल हो जाएगा। परिणामतः वाइमर गणराज्य का पतन होगा और हिटलर का उदय होगा। जर्मनी की अगर बात की जाए तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में वो हारेगा, परिणामतः उसके ऊपर वर्साई की संधि थोपी जाएगी और वर्साई की संधि के परिणामतः ये माना जाएगा कि उसकी पूरी की पूरी आर्थिक व्यवस्था और सैनिक व्यवस्था को ख़त्म कर दिया जाएगा। उसके जो बड़े बड़े क्षेत्र हैं वो भी उससे छीन लिए जाएंगे। जैसे जर्मनी में एक जगह होगी रूर, रूर जो कि कोयले के लिए बहुत फेमस था, वो पूरा का पूरा फ्रांस और बेल्जियम ने मिलकर कब्जा कर लिया। ये सब वर्साई की संधि में था। इस सब के बारे में मैंने फर्स्ट चैप्टर में चर्चा की है, तो थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बताया गया है। तो किताब से थोड़ा सा पढ़ देता हूँ किताब क्या कहती है। तो वाइमर गणराज्य जन्म लेता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, सेना की हार होती है जर्मनी की, प्रशासनिक रूप से यह असफल हो जाता है। जर्मनी का जो युद्ध है वो शत्रुओं के विरुद्ध विराम के लिए जर्मनी के सामने सरकार की परिवर्तन की शर्तें रखी जाती है, यानी कि वर्साई की संधि में ये रखा जाता है कि जर्मनी की जो शासन व्यवस्था है उसे परिवर्तित करना होगा।
केसर विलियम द्वितीय अपना पद छोड़ देगा और दो दिन बाद 11 नवंबर 1980 को वर्साई की संधि पर हस्ताक्षर हो जाएँगे। राजनीतिक व्यवस्था की बात यही होती है, जब संकट नहीं सुलझता तो सत्ता दूसरों के हाथों में चली जाती है और ऐसे लोगों के हाथ में सत्ता चली जाती है जिसे शायद लोग पसंद भी ना करते हों, क्योंकि जब राजनीति परिवर्तन मांगती है तो कई बार कुछ ऐसे शासक सत्ता में आ जाते हैं जो शासन चलाने के काबिल भी नहीं होते। और इसमें भी कोई आश्चर्य की बात नहीं थी कि जर्मनी में भी इसी प्रकार की शासन व्यवस्था हुई। विभिन्न राजनीतिक पार्टियों का यहाँ पर उदय होगा और सभी लोग वोट बैंक की राजनीति शुरू करेंगे। परिणामता ये होगा कि जर्मनी का जो सोसाइटी है, जर्मनी की जो समाज है, वो बहुत सारे छोटे छोटे भागों में बढ़ जाएगा और विभिन्न राजनीतिक पार्टियाँ अपने अपने तरीके से लोगों को लामबंद करने की शुरुआत करेंगी और अपने अपने तरीके से उन्हें वोट बैंक के रूप में देखेंगी। परिणाम ये होगा कि किसी को भी मेजोरिटी नहीं मिलेगी और गठबंधन की सरकारें लगातार बनेंगी। गठबंधन की सरकारों की विशेषता तो ये होती है कि उसमें सभी लोग समर्थन देते हैं, बट इसकी कमी ये होती है कि अपना टाइम पीरियड पूरा नहीं कर पाती। बिल्कुल सेम जर्मनी में भी यही होगा और जल्दी जल्दी सरकारें क्या हो जाएँगी, गिर जाएँगी। परिणामता ये होगा कि समाज में असंतोष फैल जाएगा और इसी असंतोष का फायदा उठाएगा कौन, एडोल्फ हिटलर। तो देखो किताब क्या कह रही है कि युद्ध की समाप्ति के बाद गंभीर सामाजिक असंतोष हो चुका था, राजनीतिक दृष्टि से जर्मनी कमजोर हो चुका था और आर्थिक दृष्टि से भी कमजोर हो चुका था। ऐसे में एक पार्टी थी सोशल डेमोक्रेट्स पार्टी, जिसे हम एसपीडी कहेंगे, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। 1917 में रूस की घटना हुई थी, आप सभी को पता है रूस में रशियन रेवोल्यूशन हुई थी, रूसी क्रांति हुई थी, जिसका प्रभाव जर्मनी पर भी पड़ता है। सपाटा जो कि एक बहुत बड़ा शहर था, सपाटा के जो लोग थे उन लोगों ने वहाँ पर भी जो परिवर्तन हुआ, वहाँ पर भी जो विद्रोह हुए, उसका प्रभाव भी जर्मनी में पड़ा पड़ा और परिणाम यह हुआ कि जर्मनी के बर्लिन में एक विद्रोह हुआ, जिसके दौरान सरकार ने सोशल डेमोक्रेटिक प्रभारी चांसलर एल्बर्ट ने अपने एकमात्र बचाव के तहत सेना से समझौता कर लिया। यानी कि जो जर्मनी की पार्टी थी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी, इसका जो चांसलर था एल्बर्ट, इसने अपने आप को बचाने के लिए सेना से समझौता कर दिया। सेना ने क्या करा, सेना ने इसके समझौते के बाद मजदूरों के विद्रोह को दबा दिया। यानी कि मजदूर विद्रोह कर रहे हैं 1918 में, कहाँ पर, बर्लिन में। बर्लिन कहाँ की जगह है, जर्मनी की जगह है। तो बर्लिन में जब विद्रोह करते हैं तो यहाँ का जो चांसलर है, चांसलर का नाम क्या है, एल्बर्ट। इसे लगता है कि इसकी सत्ता जाने वाली है तो ये अपने बचाव के लिए सेना के साथ समझौता कर लेता है। परिणामतः सेना इसके साथ हो जाती है और मजदूरों को दबा दिया जाता है। यानी कि राजनीति और सेना की मिलीभगत से मजदूरों का जो 1918 वाला आंदोलन है, ये आंदोलन क्या हो जाता है, दब जाता है। तो सोशल डेमोक्रेट्स जो पार्टी है ये सत्ता प्राप्त करती है और उसके बाद फ्रीकॉप्स, फ्रीकॉप्स कौन है, ये सेना से हटाए गए जो सैनिक थे, यानी कि जिन सेना, जिन सैनिकों को सेना से निलंबित कर दिया गया था, जिन्हें उनकी सेवा से मुक्त कर दिया गया था, इन लोगों ने मिलकर अपना एक ग्रुप बनाया था। इस ग्रुप को क्या कहते थे, फ्रीकॉप्स। तो सोशल डेमोक्रेटिक्स द्वारा सत्ता प्राप्त कर ली गई है जर्मनी में। और इसके बाद जो फ्रीकॉप्स हैं ये रोजा लक्सेमबर्ग और कार्ल लैननेक्ट जैसे स्पार्टासिस्ट जो नेताओं की हत्या कर दी गई। जर्मन सोशल डेमोक्रेसी के वामपंथी और दक्षिणपंथी धड़ों के बीच में संबंध हमेशा के लिए कड़वा हो गया। यानी कि मुद्दा यह है कि जर्मनी में जो पार्टी थी सोशल डेमोक्रेटिक्स, इस पार्टी को सत्ता मिल जाती है। इसके बाद सत्ता मिलने के बाद ये लोग पता क्या करते हैं, ये जो फ्री कॉप्स है, फ्री कॉप्स कौन, जो सेना से हटाए गए जवान थे, इनका एक ग्रुप है जिसे हम फ्री कॉप्स कहते हैं। इन लोगों ने पता क्या करा, इन लोगों ने ये करा कि एक बहुत बड़ा लेखक है, इसके विचार आप थिंकिंग थिंकर्स की बुक्स में पढ़ते हैं, रोजा लग्जमबर्ग। और एक बंदा था कार्ल लेन नेक्थ, ये ना सपाटा के बंदे थे, इनकी हत्या करवा दी जाती है। इनकी हत्या क्यों करवा दी जाती है? ये माना जाता है कि 1918 में जर्मनी के बर्लिन में जो वो आंदोलन हुआ था ना, उस आंदोलन को भड़काने में इन्हीं लोगों का योगदान था। परिणामतः इनकी हत्या होती है। इनकी हत्या होते ही या ये भाग दो भागों में बढ़ जाता है, क्योंकि एक विचारधारा थी दक्षिणपंथी विचारधारा और एक थी वामपंथी। वामपंथी विचारधारा वाले लोग जो होते हैं वो निर्धन लोग, मजदूर वर्ग और किसानों के लिए कार्य करते हैं, और दक्षिणपंथी लोग पूंजीवादी विचारधारा को बढ़ावा देते हैं। ऐसे में जर्मनी में 1919 में चारों ओर क्रांति का माहौल हो गया, मजदूर संघ और उच्च वर्ग में कड़वाहट बढ़ गई। ऐसे में बहुत सारी मजदूर यूनियन बनी। हैमबर्ग और बर्लिन में श्रमिक और सैनिक परिषदें कायम हो गई। यहाँ तक कि एक जगह थी बेवरिया, यहाँ पर भी थोड़े दिनों के लिए सोवियत गणतंत्र स्थापित हो गया। इसके बाद एक नई पार्टी की स्थापना होती है जर्मनी में, साम्यवादी दल यानी कि केपीडी, और ये बड़े पैमाने पर सोशल डेमोक्रेटिक गणतंत्र को विद्रोह द्वारा हटाने के लिए प्रयत्न भी करती है, बट ऐसा होता नहीं है। तो ये तो राजनीतिक व्यवस्था का संकट था। 1923 में क्या होता है, मुद्रास्फीति यानी कि महंगाई बहुत तेज गति से बढ़ती है। उधर फ्रांस और बेल्जियम भी रूहर नगर पर कब्जा कर लेंगे और वहाँ के कोयला संसाधनों का बड़े पैमाने पर दोहन करेंगे। 1920 में कुछ विद्रोह होंगे, 1923 में कुछ विद्रोह होंगे और इन्हें लगातार सैनिक शासन के माध्यम से दबाने का प्रयास किया जाएगा। इधर मध्यम वर्ग जो होंगे और जो निम्न वर्ग होंगे, इनके अंदर सेना का बहुत ज़्यादा भय आ जाएगा और ये लोग अब विद्रोह करने से पीछे हटेंगे। इसी दौरान बड़े-बड़े जो नेता हैं ये खूंखार तरीके से अपने अपना प्रचार प्रसार करेंगे और ये लोग ये कहेंगे कि भैया ये जो इस बार का वाइमर गणराज्य बना है, जो इसमें ये नेता हैं, इन्हीं लोगों ने जर्मनी के लोगों के पीठ में छुरा घोंपा है। तो अगर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की आप जर्मन राजनीति की बात करेंगे तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद की जर्मन की राजनीति इतनी सी है कि राजनीतिक अस्थिरता है और मजदूर वर्ग अपना आंदोलन कर रहा है, उसको लग रहा है कि उसका शोषण किया जा रहा है, मुद्रास्फीति यानी कि महंगाई बढ़ रही है। अब ऐसे में नाजी पार्टी का गठन होगा। अब तक कौन सी पार्टी शासन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है? तो वो पार्टी है सोशल डेमोक्रेट्स। ये बात ध्यान रखना क्योंकि आगे चीज़ें वरना समझ में नहीं आएगी। चैप्टर शुरुआत में थोड़ा सा टफ है, लेकिन आगे आप देखोगे तो चैप्टर थोड़ा सा आसान है। तो नाजी पार्टी का गठन कैसे होता है? तो 1919 की बात है, एक बंदा है N N Drexler. N N Drexler ने म्यूनिक नाम की जगह पर जर्मनी वर्कर्स पार्टी की स्थापना करी, यानी कि 1919 में एन एन ड्रैक्सलर ने म्यूनिक नामक जगह पर जर्मन वर्कर्स पार्टी की स्थापना करी। सैद्धांतिक स्तर पर इसमें यह बात की गई कि हम समाज में सुधार करेंगे, देशभक्ति की भावना को बढ़ावा देंगे, यानी कि राष्ट्रवाद को बढ़ावा देंगे, स्लाव और यहूदियों के खिलाफ घृणा होगी, यानी कि स्लाव जनजाति जो है यहूदी जनजाति है, इनके खिलाफ हमारी घृणा होगी, और जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी हारा है इस हार को हम किसी और पर थोप देंगे। यानी कि नाजी पार्टी का जो गठन होता है 1919 में कहाँ पर आ, ये होता है म्यूनिख में, और शुरुआत में इसका नाम क्या रखा जाता है, जर्मन वर्कर्स पार्टी। कौन करता है इसकी स्थापना? एन एन ड्रैक्सलर। ये क्या कहता है अपने कि हम सामाजिक सुधार करेंगे, लोगों में देशभक्ति की भावना का प्रचार प्रसार करेंगे, स्लाव और यहूदियों के हम खिलाफ रहेंगे, और जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मन हारा है इसके लिए लोगों को जिम्मेदार ठहराएंगे। हिटलर को ऊपर उठाने में इसी बंदे की सबसे बड़ी भूमिका रही है, और वो बंदा कौन है? ड्रैक्सलर।
वह जनता के बीच बियर हॉलों में उत्तेजना फैलाने वाले भाषण देता था, इसी वजह से फ़ेमस हो गया। सेना अधिकारी अर्नेस्ट रॉम उसके आरंभिक साथियों में से एक था, जिसने बाद में स्टॉर्म ट्रूपर्स का नेतृत्व किया, यानी कि एक पार्टी बनी एस एस। 1920-21 में हिटलर इस दल के नेता के रूप में उभरा और उसने इसे German National Socialist Workers Party के नाम से नाम दे दिया, यानी कि एनएसडीएपी। आगे चल के देखो, अभी यहाँ पर फुल फॉर्म बताई जा रही है, लेकिन आगे यही चीज़ें ना छोटी छोटी बस यही शॉर्ट फॉर्म में बताई जाएगी। तो अब तक की साथ बात इतनी सी है, एक नई पार्टी बनती है जर्मन वर्कर्स पार्टी, और ये पार्टी में कौन मुखिया है? इस पार्टी का मुखिया है एन एन ड्रैक्सलर, और यही बंदा हिटलर को ऊपर उठाएगा। और एक सैनिक अधिकारी रहेगा जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है अर्नेस्ट रॉम, जो कि एक पार्टी गठन करेगा एसएस। आगे चलकर 1920 इक्कीस में जब हिटलर इस दल का नेता बनेगा तो इस पार्टी का नाम बदल देगा और उस पार्टी का नाम क्या रख देगा, जर्मन नेशनल सोशलिस्ट वर्कर्स। ये पार्टी उग्र सुधारवादी और अंधराष्ट्रवादी थी, ठीक है भाई। और अगर आप देखेंगे इस पार्टी का कार्यक्रम क्या था, तो इस पार्टी का कार्यक्रम ये था कि हमें ज़मीनें ज़्यादा चाहिए और लोग कम चाहिए, यानी कि जर्मनी के जितने भी उपनिवेश छीने गए हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद वर्साई की संधि में, उन सभी उपनिवेशों को हम वापस कर लेंगे और वहाँ के लोगों को मार देंगे, क्योंकि हमें उन लोगों को बिल्कुल हम पसंद नहीं करते जिन लोगों ने जर्मनी का उस समय साथ नहीं दिया और गुलामी के जीवन व्यतीत करने लगे। तो इस पार्टी की सबसे बड़ी विशेषता क्या थी, इसे ज़मीन का विस्तार चाहिए, लोगों का विस्तार नहीं चाहिए और उपनिवेश स्थापित करेगा। वर्साई की सारी की सारी शर्तों को खत्म करना इस पार्टी की दूसरी विचारधारा थी। तीसरा, बड़े पैमाने पर व्यापार का राष्ट्रीयकरण किया जाएगा, यानी कि राज्य का नियंत्रण कर दिया जाएगा। बड़ी कंपनियों का जितना ही मुनाफा होगा उसमें इस पार्टी की हिस्सेदारी होनी चाहिए। अनार्जित आय की समाप्ति होनी चाहिए, यानी कि ऐसी कोई भी आमदनी नहीं होनी चाहिए जो बिना मेहनत करे मिले लोगों को। भूमि सुधार करेंगे, छोटे व्यापारियों को पट्टे पर दुकान देंगे, संसद की ताकत को बढ़ाएँगे। लेकिन 1933 में जब नाजी पार्टी सत्ता में आएगी, हिटलर शासक बनेगा, तो कुछ सुधार तो इसमें से भूल जाएगा जो इसे वास्तव में करने चाहिए थे। तो ये नाजी पार्टी की विचारधारा थी। अब देखो भाई, 1922-23 में वाइमर गणराज्य संकट की स्थिति से गुजर रहा था, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद वाइमर गणराज्य की स्थापना हुई, लेकिन 2-3 साल बाद वाइमर गणराज्य बहुत सारे संकटों से गुजर रहा था। उनमें से पहला संकट यह था कि मुद्रा व्यवस्था असफल हो गई थी, मुद्रा स्फीति आसमान छू रही थी, बड़े पैमाने पर महंगाई, गरीबी, बेरोजगार बढ़ रही थी। सितंबर 1923 तक एक पाउंड का मूल्य 15 मिलियन मार्क हो गया। मार्क जो थी वो जर्मनी की मुद्रा थी और पाउंड जो थी वो ब्रिटेन की मुद्रा थी। जनवरी 1923 में जर्मनी द्वारा जनवरी 1923 में जर्मनी द्वारा हर्जाने का भुगतान न करवाने से फ्रांसीसी सेना ने रूहर पर कब्जा कर लिया। यानी कि वर्साई की संधि में क्या मुद्दा हुआ था? वर्साई की संधि में यह हुआ था कि जर्मनी हमें हर्जाना देगा और अगर जर्मनी ने युद्ध का हर्जाना नहीं दिया तो उसका जो क्षेत्र है रूहर, हम उस पर कब्जा कर लेंगे। और जर्मनी वो हर्जाना दे ही नहीं पाया, वो पैसे वो दे ही नहीं पाया जो उसे फ्रांस को देने थे। तो फ्रांस और बेल्जियम ने क्या करा, 1923 में जर्मनी का जो क्षेत्र था रूहर, उस पर कब्जा कर लिया। और रूहर क्षेत्र कोई छोटा मोटा क्षेत्र नहीं था। रूहर की बात की जाए तो यहाँ पर बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज थे, कोयले की खाने थी, लोहे की खाने थी, जिसका बड़े पैमाने पर फ्रांस और बेल्जियम ने क्या कर लिया, कंट्रोल करा, उसका शोषण किया।
सितंबर में गुस्टेव स्ट्रेट्समैन नया चांसलर बना जर्मनी का और उसने वर्साई की संधि की शर्तों को मानने की नीति अपनाई। यानी कि जो नया चांसलर बन रहा है वाइमर गणराज्य का, गुस्टेव स्ट्रेट्समैन, ये बंदा कहता है देखो भाई वर्साई की संधि में जो जो बातें की गई थी मैं उसको फॉलो अप करूंगा और जर्मनी की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ। जर्मनी के लोग इससे निराश हो गए, खासतौर पर जो दक्षिणपंथी विचारधारा के लोग थे नाराज हो गए। इन्होंने कहा ये चीज़ गलत है क्योंकि अगर जर्मनी इस हर्जाने को भरता है, जर्मनी वर्साई की संधि को मानता है, तो सबसे ज़्यादा जो पूंजीपति वर्ग है उसी को शोषण, उसका ही नुकसान होगा। ऐसे में जर्मनी के लोगों ने यह सोचा कि यार ये बंदा जो है ना, ये कहीं ना कहीं जर्मनी के सम्मान को खोने की बात कर रहा है और यही मौका था कि हिटलर इन सब मुद्दों को उठाएगा और वो लोकप्रिय नेता बन जाएगा। इसी समय 1922 में रोम में, अगर हम इटली की बात करें, इटली के रोम में एक नया नेता आगे बढ़ रहा था और वो नेता था मुसोलिनी। मुसोलिनी की अगर बात की जाए तो ये फांसीवादी विचारधारा का समर्थक था और जर्मनी का जो हिटलर था वो इसकी विचारधारा से बहुत ज़्यादा प्रेरित था और हिटलर और मुसोलिनी आगे चलकर बहुत तगड़े दोस्त भी बन जाएंगे। तो हिटलर भी ऐसे ही होगा और वो सोचेगा कि मैं भी जर्मनी की सत्ता को हथिया लूँ, जैसे कि इटली में मुसोलिनी ने सत्ता पर कब्जा किया है, ऐसे मैं भी सत्ता पर कब्जा कर लूँ, क्योंकि कोई परिवर्तन जब ही आ सकता है जब पावर हो, और पावर जब आ सकती है जब किसमें हो आप सत्ता में। तो यहाँ तक का I hope so मामला समझ में आ गया हो। देखो ये चीज़ें इतनी आसान नहीं है, चीज़ें बहुत सारी एक साथ चल रही है, क्योंकि वो ये मान के चल रहा है कि फाइनल ईयर में हो आप और पहले से चीज़ें पढ़कर आए हो। अब आप ये सोच रहे हो कि एक ही बार में ये सारी चीज़ें समझ में आए, तो ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि हिटलर की बात नौवीं क्लास से शुरू होती है और फिर अब तक लगातार बढ़ती जाती है और ये चैप्टर थोड़ा बढ़ चढ़ कर बताएगा। तो चीज़ें समझ में आ रही है नहीं आ रही है हमें बताइए ज़रूर, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए भाई, ठीक है। इसलिए मैं आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ। तो एक संस्था के रूप में राइकवेयर वाइमार के प्रति निष्ठावान रही और दंगों में सोलह नाजी मारे गए। यानी कि मुद्दा यह हुआ, हिटलर ने सोचा कि मैं पूरे अधिकारियों के साथ मिलकर क्या करूं, सत्ता को हथिया लूं, लेकिन जो अधिकारी थे इन्होंने हिटलर को धोखा दे दिया और इन्होंने क्या करा, एंड टाइम पर ये शासन व्यवस्था के साथ हो गए। परिणामतः क्या हुआ, जो हिटलर के बंदे थे, हिटलर की पार्टी के लोग थे, उसकी विचारधारा के लोग थे, वो कुछ लोग उसमें से मारे गए। हिटलर को कैद की सजा सुना दी गई और 1924 में उसका ज़्यादा समय जेल में ही बीता। यानी कि शुरुआत में हिटलर जिन सैनिकों के दम पर, जिन अधिकारियों के दम पर ये सोच रहा है कि मैं सत्ता पर कब्जा कर लूंगा, वो अधिकारी और सैनिक ना सेना के वो शासन के साथ हो जाते हैं और हिटलर को धोखा दे देते हैं। परिणामतः ये होता है कि हिटलर की नाजी विचारधारा के कुछ लोग मारे जाते हैं और हिटलर को भी ये कहा जाता है चल भैया अब तू भी जेल में बंद हो जा। अब हिटलर 1924 में जेल में बंद होता है, उस समय एक किताब लिखता है और उस किताब का नाम होता है मैन कैम्फ। ये किताब 1924 में प्रकाशित होगी जब हिटलर क्या हो जाएगा, रिहा हो जाएगा। हिटलर ने लिखा इस किताब में कि जनतंत्र की जो प्रकृति है, इसमें जो ये अभिजात तंत्र हैं, कुलीन वर्ग हैं, सैनिक लोग हैं, अधिकारी लोग हैं, ये सब ना एक धब्बा है जर्मनी पर। लगभग सभी जो मानवीय संस्कृति है उसमें आर्य ही सर्वश्रेष्ठ हैं, यहूदी सबसे निम्न हैं।
इन्होंने रूसी बोल्शेविकों के बारे में बताया। हिटलर जब बंदी बनाया गया तो नाजी पार्टी पर बैन भी लगा लिया गया था। हालाँकि 24 दिसंबर को जब वो जेल से छूटा तो 1925 में इस पार्टी से प्रतिबंध हटा लिया गया। हिटलर ने फिर से इस दल को पुनर्गठित किया। हिटलर इसका पहला सदस्य बना और उसके बाद उसने ग्रिगेर स्ट्रेसर द्वारा नियंत्रित वाम शाखा पर भी तेज़ी से कंट्रोल कर लिया। फिर उसके बाद उसके एक बंदे से मुलाकात होती है जिसका नाम था गोएबेल्स, और ये बंदा जो गोएबेल्स था इसने अंत तक हिटलर का साथ दिया था, ये बात ध्यान रखना। तो नाजी पार्टी का गठन, उसकी क्या क्या विचारधाराएं थी, हिटलर के साथ क्या सीन हुआ, ये सारी चीज़ें अब आप समझ चुके हो। अब हम पढ़ने जा रहे हैं जर्मनी में वाइमर गणतंत्र का संकट, यानी कि संसदीय गणतंत्र का संकट। तो यहाँ पर कुछ नहीं है, इस पूरे पैराग्राफ में आप यही पढ़ोगे कि बार बार सरकारों का गठन होगा और बार बार सरकारें गिरेंगी, कोई सरकार एक साल के लिए, कोई सरकार डेढ़ साल के लिए, कोई सरकार दो साल के लिए। और हर बार के चुनाव में एक बात खास होगी कि नाजी पार्टी का जो जनमत है, नाजी पार्टी का जो वोट बैंक है वो लगातार बढ़ता जाएगा। इस पार्टी के जो मेंबर्स हैं वो भी लगातार बढ़ते जाएंगे, लाखों लाख मेंबर हो जाएंगे। तो वाइमर गणराज्य का पहला राष्ट्रपति बनता है एबर्ट, जिसने संविधान के तहत राइखस्टॉग यानी कि जर्मन संसद को पहले से ज़्यादा अधिकार दिए। तो जब जब आप ये वर्ड सुनोगे कौन सा राइखस्टॉग, तो राइखस्टॉग का मतलब क्या है, जर्मनी की संसद। जैसे हमारी संसद है वैसे ही जर्मनी की संसद को क्या कहते हैं, राइखस्टॉग। तो वाइमर गणराज्य का पहला राष्ट्रपति कौन बनता है, एबर्ट। 1919 से 1925 तक रहता है। तो ये संविधान के तहत शासन चलाता है और ये अपने संविधान में क्या कर देता है, जर्मनी की संसद को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार दे देता है। अध्यक्ष की नियुक्ति, चांसलर की नियुक्ति, अध्यक्ष जो है वो चांसलर की नियुक्ति करेगा, यानी कि जो राष्ट्रपति होगा वो चांसलर की नियुक्ति करेगा और आदेश भी वही देगा। इसके अलावा आपातकालीन अधिकार भी किसको मिल गए, राइखस्टॉग को, यानी कि जर्मनी की संसद को। जर्मनी की संसद का जो लीडरशिप होगी वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत पर होगी। देखो हमारी जो, हमारे देश में यानी कि भारत में जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो जो सबसे आगे वही जीते आधार पर है, लेकिन जर्मनी में जो था वो समानुपातिक प्रणाली थी, यानी कि जितने भी लोग चुनाव में खड़े होंगे, जो जो बंदा जीतेगा उन सभी को उनके रेशो के आधार पर जितने परसेंट उन्हें वोट मिलेंगे उस रेशो के आधार पर उन्हें सीट मिलेगी। तो मुद्दा ये हुआ कि बहुत सारे छोटे छोटे दलों का गठन हुआ, जिसकी वजह से ना किसी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली। एसडीपी जो पार्टी थी, सेंटर पार्टी थी, इन्हें ज़्यादा समर्थन मिला। आगे चलकर एबर्ट की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद नया बंदा आता है वॉन हिंडनबर्ग, ये नया राष्ट्रपति बनता है और ये राजतंत्रवादी चीज़ों को बढ़ावा देता है। ये जुंकर का सेनाध्यक्ष था, जो कि वहाँ के बड़े बड़े भूस्वामी थे। बड़े बड़े भूस्वामी के वर्गों को क्या कहा जाता था, जुंकर। इसके काल में जर्मनी में लोकतंत्र खत्म हो गया और लगभग सैनिक तानाशाही शुरू हो गई। किसके शासनकाल में, हिडेन हिंडेनबर्ग के, यानी कि एबर्ट की टाइम पे तो डेमोक्रेसी थी, लेकिन एबर्ट की मृत्यु के बाद जो नया शासक बनता है मार्शल वॉन हिंडेनबर्ग, ये जो नया राष्ट्रपति बनता है ये राजतंत्रवाद को बढ़ावा देता है और जो राइखस्टॉग थी यानी कि जर्मन की जो संसद थी उसके अधिकारों को कहीं ना कहीं कम कर देता है। इस गणतंत्र की स्थापना के बाद जो संकट था वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाता है। इसके बाद क्या मुद्दा बनता है, ये बहुत सारे सुधार करता है। इवन इतना ही नहीं, स्टेट्समैन की जो ये सरकार है, ये सरकार रूहर से फ्रांसीसी सेना को वापस भेजने में सफलता प्राप्त करती है, मुद्रा को स्थायित्व देती है, मित्र राष्ट्रों के साथ डॉस योजना पर समझौता करती है।
जर्मनी पर जो हर्जाने की रकम थी उसको कम करने के लिए प्रयास करती है। उन्नीस सौ उनतीस में यंग योजना पर मुआवजे की राशि और कम कर दी जाती है। फ्रांस और ब्रिटेन निर्धारित समय से पाँच साल पहले ही जर्मनी से निकलने के लिए क्या हो जाते हैं, राजी हो जाते हैं। 1919 से लेकर 28 तक 15 सरकारें बदलती हैं, यानी कि इन नौ सालों में 15 बार सरकारें बदलती हैं। कई बार दक्षिणपंथी और कई बार वामपंथी लोगों की सरकारें बनती हैं। अमेरिकी ऋण की वापसी होती है बड़े पैमाने पर और इंपोर्ट एक्सपोर्ट इन सब चीज़ों को बढ़ावा देने की बात की जा रही है। जर्मनी के व्यापार को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, लेकिन समस्याएँ और भी ज़्यादा हो रही है। उन्नीस सौ उनतीस में आर्थिक मंदी आएगी, जिसकी चर्चा भी हमने पहले चैप्टर में की थी। तो अगर देखो पहले दूसरे चैप्टर का अगर आपने lecture नहीं सुना है तो ये यहाँ पर चीज़ें आपके लिए थोड़ी सी टफ हो जाएंगी। 1932 में जर्मनी में बेरोजगारी 5.6 मिलियन पहुँच गई। टैक्स में कमी होने लगी और बेरोजगारी भत्ता बढ़ाने से सरकार के ऊपर वित्तीय बोझ बढ़ गया। तो सरकार ने पता क्या करा, सरकार ने कहा कि भैया जब महंगाई इतनी बढ़ रही है तो हम क्या करेंगे, टैक्स को बढ़ाएंगे और बेरोजगारी भत्ते को खत्म कर देंगे, यानी कि जो बंदा बेरोजगार है उसे हम कोई पैसा कोई सहायता नहीं देंगे। परिणाम ये हो रहा है कि सरकारें बार बार गिर रही हैं और सरकारें बार बार बन रही हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ केवल डाटा दिए गए हैं, अगर आप यहाँ से ये पूरा पेज पढ़ोगे तो इस पूरे पेज पर सिर्फ ये बताया गया है कि किस पार्टी को कितने वोट मिले हैं, किस पार्टी को कितने वोट मिले हैं और किस प्रकार से हिटलर चांसलर के पद पर आना चाहता है और कैसे कैसे हिटलर की जो पार्टी है उसका वोट बैंक बढ़ता ही जा रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर आप देखोगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ डाटा मिलेंगे और यहाँ से कोई प्रश्न बनने वाला है नहीं। तो फिर भी अगर आपको पढ़ना है तो आप पढ़ लेना, मैं आप, आपको दो लाइन में समझा दे रहा हूँ, सिंपल सी इतनी बात है कि यहाँ से यहाँ तक बस ये बताएगा किस पार्टी कितने वोट बन रहा है, किस पार्टी कितने वोट परसेंट कम हो रहे हैं, किस पार्टी कितने वोट परसेंट ज़्यादा हो रहे हैं। 1928 से 33 के बीच में पाँच बार, यानी कि पाँच सालों में पाँच बार चुनाव होंगे। और हिटलर की पार्टी की अगर बात की जाए तो हर साल इसकी सदस्यता बढ़ जाएगी। 1925 में हिटलर की पार्टी में सत्ताईस हज़ार लोग थे, 26 में उनचास हज़ार हो गए, 27 में सेवेंटी टू थाउजेंड हो गए, 1928 में एक लाख आठ हज़ार लोग हो गए और उन्नीस सौ उनतीस में एक लाख सेवेंटी एट थाउजेंड लोग हो गए, यानी कि एक लाख अठहत्तर हज़ार लोग हो गए। यानी कि पाँच सालों में फाइव फाइव नाइन परसेंट लोग किससे, हिटलर से जुड़ते जा रहे हैं। उसका रीज़न ये है क्योंकि हिटलर के पास एक अलग विचारधारा है, उसके पास एक अलग टाइप की थ्योरी है, उसके पास उसके जो भाषण है वो बहुत ज़्यादा भड़काऊ हैं, जो कि लोगों को बहुत जल्दी अट्रैक्ट कर रहे हैं। अब क्या हो रहा है कि फाइनली 1933 में नाजियों की राजनीतिक सत्ता आ जाती है और अब जो है नाजी यानी कि हिटलर और उसकी पार्टी के जो समर्थक हैं वो जर्मनी की राजनीतिक व्यवस्था में पूरी तरीके से क्या ला देंगे, चेंज ला देंगे। I hope so इतनी चीज़ें आपको समझ में आई हो। इसके बाद की जो चीज़ें हैं वो इस चैप्टर के हम पार्ट टू में पढ़ेंगे, क्योंकि वरना ये वीडियो एक घंटे के आसपास चली जाएगी और इतनी बड़ी वीडियो हमें समझ में आने वाली नहीं है। तो अब तक के चैप्टर में जो हमने पढ़ा है वो ये पढ़ा है कि नाजी पार्टी की स्थापना किस प्रकार से हो रही है और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो जर्मनी की राजनीतिक व्यवस्था है वो कैसी रही। तो अगले पार्ट में हम पढ़ेंगे कि जर्मनी में नाजियों का राजनीतिक सुदृढ़ीकरण किस प्रकार से होगा और हिटलर किन नीतियों को आगे बढ़ाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट lecture में, तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।